Hey everyone, welcome to my cooking lunch vlog. I hope all of you are doing well. तो रोज़ रोज़ बहुत झंझट होता है कि आज क्या बनाया, चाहे वो बच्चों के लंच बॉक्स के लिए हो या फिर हस्बैंड के लिए। तो मुझे भी आज बहुत ही ज़्यादा सोचना पड़ रहा था कि आज क्या बनाऊं, क्योंकि वीकेंड आते आते ऑलमोस्ट सारी सब्जियां ख़त्म ही हो जाती हैं और सब्जियां रहती है तो मैं बना लेती हूँ, मुझे अच्छा भी लगता है। बट आज सिर्फ पनीर ही था जो कि मैंने नहीं बनाया था और मुझे आज कुछ अच्छा खाने का और बनाने का दोनों ही मन कर रहा था। तो आज मैंने डिसाइड किया कि आज मैं Malai Kofta बनाऊंगी और काफ़ी टाइम भी हो गए थे मुझे बनाए हुए, जल्दी मैं <laughs> रेसिपी रिपीट नहीं होती है, मतलब इतने टाइम हो जाता है एक रेसिपी बनाए हुए तो मैं रिपीट ही नहीं कर पाती हूँ। तो आज मैं Malai Kofta बना रही हूँ, बहुत ही इजी Malai Kofta बनाएंगे। छोटी-छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कि कोफ्ते एकदम सॉफ्ट बनेंगे और कभी भी नहीं फटेंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसमें यही होती है कि कोफ्ते तलते टाइम फट जाती है, तो उसके बारे में बाद में बात करते हैं, पहले ग्रेवी बनाते हैं ईजी वाली। तो इसके लिए मैंने एक पैन में थोड़ा सा बटर डाला है, थोड़ा सा घी भी डाला था, साथ ही इसमें प्याज, अदरक, मिर्च, लहसुन, थोड़े से काजू, दो कश्मीरी लाल मिर्च डाले, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। और थोड़े से मैंने यहाँ पर खीरे के बीज डाले हैं, ऑप्शनल आप डालना चाहें तो डालें, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पर तीन हरी इलायची डाली, इस ग्रेवी में हरी इलायची का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। एक दालचीनी का टुकड़ा डाला है और दो लौंग और एक बड़ी वाली इलायची डाली, इसे बाद में हटा देंगे। और थोड़ा सा नमक डाला है ताकि जो टमाटर है ना वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो अभी टमाटर महंगे हैं, वैसे इस रेसिपी में और टमाटर डालती हूँ, लेकिन अभी मैंने छोटे-छोटे दो ही डाले हैं। तो आपको अगर मन हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। जब भी इस तरह की ग्रेवी बनाएं तो प्याज से हमेशा डबल ही टमाटर लें, बट अभी मैंने दोनों इक्वल ही लिए हैं क्योंकि बिना टमाटर के तो ग्रेवी बहुत ही मतलब अच्छी नहीं बनेगी, इसलिए मैंने यहाँ पर टमाटर डाला है। और जब अच्छे से भुन जाए तो उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और उसे अच्छे से बॉईल कर लेंगे। यहाँ देखिए आज का मौसम बहुत ही अच्छा हो रहा था, मतलब बहुत ही अच्छा आसमान भी लग रहा था। तो यहाँ पर ये अच्छे से मतलब उबल गई हैं, सारी चीज़ें गल गई हैं, मतलब उतनी भी नहीं बट थोड़ी सॉफ्ट हो गई हैं। फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है मैंने और साइड में रख दिया ठंडा होने के लिए। अब आज मैं बना रही हूँ इसी के साथ खाने के लिए Jeera Paratha, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है और साथ ही मैंने यहाँ पर आधा कप के करीब दही लिया है। दही थोड़ी खट्टी ही थी, साथ ही थोड़ा सा नमक डाला है, चीनी डाला, बहुत थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाला है। आप चाहें तो एक चुटकी बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, या आपको दोनों ही डालने का मन नहीं हो तो स्किप भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और मैंने पहले ही बताया है, जब भी आप इस तरह के आटे की रोटियां बनाएं, नान बनाएं या कुछ भी बनाएं तो आप जो दही है वो अच्छी क्वांटिटी में डालें, तभी बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनेगा और खाने से बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा कि आपने इसे आटे से बनाया। मैं सारी रोटियाँ जितनी भी मतलब नान, कुलचा वगैरह सब आटे से बनाती हूँ और सारी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती हैं। मैंने यहाँ पर आटे को गूँथ लिया है, सॉफ्ट ही गूँथा है और इसे ढक कर के रख देंगे अभी साइड में। अब चलते हैं मेन पार्ट की तरफ, जो है कोफ्ता बनाना। तो बहुत तरीके से कोफ्ता बनाई जाती है, मावे वाली, बिना मावे वाली, स्टफ़ करके। मैं यहाँ पर सबसे सिंपल वाली बना रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया थोड़ा सा अदरक और एक लहसुन की कली ली है, थोड़ा सा धनिया लिया है और थोड़ा सा किशमिश लिया है और आलमंड्स आप इतना देख रहे हैं, बट मैंने चार पाँच ही डाला था, आपको मानो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को आपको बारीक बारीक काट लेना है। जब भी आप कोफ्ता वगैरह में किशमिश वगैरह यूज़ करें तो कभी भी ऐसे ही मत डालें, नहीं तो वो फूल फूल के सारे तेल में फट जाएंगी। तो आप हमेशा काट करके ही डालें। उसके बाद पनीर और आलू कितना लेना है और कैसा लेना है। पनीर जब भी आप लें तो पानी में डूबी हुई पनीर बिल्कुल ना लें, मतलब जैसे कि पानी में डुबो कर रखते हैं ना हम लोग, वो पनीर आपको यहाँ पर बिल्कुल भी ना लें। पैकेट वाली यूज़ करें या फिर जब पानी में डूबी हुई तो आप इसे पहले से निकाल के रख लें ताकि उसका सारा पानी निकल जाए। उसमें बहुत पानी नहीं होना चाहिए। जितना पनीर लें आप उतना ही आलू लें। आलू को भी आप बॉईल करके फ्रिज में रख करके उसे ठंडा कर लें, उसके बाद आप यहाँ पर आलू डालें। उसके बाद सारी चीज़ें मैंने यहाँ डाल दी है और साथ ही मैंने यहाँ नमक डाला था और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाला और एक चम्मच मैदा। दोनों चीज़ें डालें तो ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो यहाँ पर जो आटा है वो अच्छे <laughs> मतलब Malai Kofta वाला आटा मैंने अच्छे से गूँथ लिया, एकदम सॉफ्ट गूँथती है और इसे अच्छे से चिकना करके आपको यहाँ पर इसे गूँथ लेना है। उसके बाद आप यहाँ पर अच्छे से इसे गोल गोल कर लें, अच्छे से स्मूथ, और ऊपर से थोड़ा सा आप इसमें मैदे की कोटिंग करें। बहुत हल्का सा मैदा लगता है, बहुत ज़्यादा नहीं लगता है, बहुत हल्का। ऐसा मैदे से जब भी आप कोटिंग करें ना तो डायरेक्टली आप तेल में ना डालें, अदरवाइज़ जो तेल है ना एकदम उसमें पूरा मैदा मैदा हो जाएगा। तो इस तरह से आप ना करें, एक दो मिनट तक के लिए उसे आप छोड़ दें इस तरह से मैदे में कोट करके, उसके बाद ही आप इसे फ्राई कीजिएगा। बहुत ही अच्छी कोफ्ते बनते हैं, आप यकीन मानिए। आप चाहें तो इसमें मावा भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मावे वाला थोड़ा ट्रिकी होता है क्योंकि मावा आपको बहुत ही चिकना लेना होता है। वो मैं आपको कभी और भी शेयर करूँगी मावे वाले भी, बट आज ये ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी बनती है। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक ही पहले डाला है क्योंकि अगर टूट गया तो सारा तेल ख़राब हो जाएगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पर एक ही डाला है ट्रायल के लिए। और जब ये अच्छे से निकल गया, अच्छे से लाल हो गए, तब मैंने यहाँ पर बाकी का फ्राई किया। तो आप हमेशा जब भी इस तरह से कोफ्ते बनाएं तो आप एक ही डाल करके देखें, स्टफ़ की हुई हो या बिना स्टफ़ की हुई हो, आप ज़रूर से एक ही डाल के देखें, नहीं तो बहुत बार जो कोफ्ते होते हैं ना फट ही जाते हैं। बट ये कोफ्ते आप ट्राई कीजिएगा, कभी भी नहीं फटते हैं। कुछ कुछ टिप्स हैं, आपको कभी भी पानी में डूबी हुई पनीर लेनी ही नहीं है, उसमें बहुत ज़्यादा पानी होगा। जैसे ही आप उसे गूँथेंगे, आटे में सॉरी आलू में बना या फिर मावा मिला बना, वो बहुत ज़्यादा गीली हो जाती है। और हमेशा मैदे की कोटिंग करें जिससे कि सेफ़ साइड के लिए कभी भी नहीं फटेंगे और बहुत ही अच्छे से सिकेंगी। आप इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे ही सेकें ताकि ऊपर से अच्छे से सिके और अंदर से भी। ज़्यादा हाई फ्लेम पे आप उसे फ्राई कर देंगे ना तो ऊपर से एकदम जली जली हो जाएगी और अंदर से बिल्कुल भी कच्ची मतलब पकी नहीं रहेगी, एकदम कच्ची रह जाएगी। तो मैंने यहाँ पर सारे कोफ्ते फ्राई कर लिए हैं, बाकी के फ्राई हो रहे हैं और ये मिक्सचर जो है Malai Kofta वाला वो भी ठंडा हो गया है। <laughs> सॉरी, तो इसे भी मैंने अच्छे से यहाँ पर एकदम स्मूथ पीसा है, ठीक है। आपको एकदम स्मूथ पीसना है। अगर आप स्मूथ नहीं पीसते हैं तो आप इसे एक बार छान लें। उसके बाद मैंने यहाँ पर kadhai में थोड़ा सा तेल और थोड़ा सा बटर डाला है, थोड़ा सा शाही जीरा डाला है, आपके पास हो तो डालें, अदरवाइज़ आप नॉर्मल जीरा डालें। उसके थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है ताकि कलर अच्छा आए। उसके बाद जो ग्रेवी थी ना वो इसमें डाल देंगे। और मैंने मिक्सर के जार में ही यहाँ पर पानी डाल दिया था क्योंकि यहाँ पर ग्रेवी को पकाना नहीं हमें बहुत ज़्यादा, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों ने ग्रेवी को वहाँ पर पका लिया था <laughs> मतलब प्याज टमाटर वगैरह उस समय भून भून करके। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा पकानी नहीं है। एक उबाल आ जाए तो उसमें आप नमक डालें, थोड़ा सा चीनी डालें और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर घर की मलाई डाली है, दूध की जो मलाई होती है वो, और थोड़ा सा कसूरी मेथी। देखिए यहाँ पर जो ग्रेवी है बन गई है और कोफ्ते भी मैं आपको यहाँ पर तोड़ के दिखा रही हूँ, एकदम सॉफ्ट बनते हैं, एकदम मुंह में घुल जाने वाले और कोई कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप एक बार इस तरह से ट्राई कीजिएगा। अब मैं यहाँ पर बनाऊंगी जीरा पराठा, जो कि इसके साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, किसी के साथ भी अच्छा लगता है। आप इसे ऐसे ही खा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक टाइप का लच्छा पराठा टाइप का होता है, लेकिन सॉरी लेकिन इतना बनाना मुश्किल नहीं होता है, ईज़िली बन जाता है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर इसे रोटी की तरह बेल लिया है बड़े साइज़ में। अभी आज बहुत बदमाशी कर रहा था, वो सब कुछ लेके जा रहा था, भाग रहा था, ख़राब कर रहा था, तो मुझे आज थोड़ा टाइम लग गया बनाने में। तो रोटी बेलने के बाद उसके ऊपर थोड़ा सा मैंने बटर लगाया है, आप चाहें तो यहाँ पे तेल भी लगा सकते हैं। बटर लगाएं, तेल लगाएं, घी लगाएं, जो भी लगाएं। उसके बाद मैंने यहाँ पर मसाला डाला है। अब इसमें क्या क्या है ना, इसमें काला नमक है, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर, बस। मैं आप लोगों को दिखाती बट मैं नहीं दिखा पाई, अभी वो बहुत बदमाशी कर रहा था। उसके बाद मैंने यहाँ पर खड़ा जीरा डाला है और बारीक कटी हरी मिर्ची डाली है। आपको जैसा पसंद हो आप डालें, अदरवाइज़ स्किप करें, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। बट आप चाहें तो यहाँ पर बारीक कटी हुई लहसुन भी डाल सकते हैं। फिर मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता डाला था और एक साइड इसे काट लेंगे और इस तरह से राउंड घुमाते हुए इसे एकदम रोल कर लेंगे। देखिए बिल्कुल इसी तरह से, बहुत ही इजी है और एकदम बेस्ट पराठा बनता है। कोई भी आप लच्छा पराठा वगैरह ट्राई करते हैं तो बहुत काटना पड़ता है, मोड़ना पड़ता है, फोल्ड करना पड़ता है, वैसा कुछ नहीं है इसमें। आप एक साइड काटें, उसे रोल कर दें पूरा, फिर आप उसको चपटा करके इस तरह से ऊपर धनिया लगा लें या कलौंजी जो मन हो आपको आप लगा लें और मीडियम टू लो फ्लेम करके आप इसे सेक लें। बहुत ही अच्छे पराठे बनते हैं। देखिए मैं यहाँ पर एक और कर रही हूँ। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पर पराठे बना लिए हैं और अव्यू के लिए जो मैंने बनाया था उसमें मैंने मसाला नहीं डाला था और मिर्च नहीं डाला था। अब बच्चों के लिए बनाए लंच बॉक्स में दें, बहुत ही अच्छे से एकदम फ्लेकी सॉफ्ट रहते हैं और आटे के रहते हैं ना तो एकदम से चुई नहीं होते हैं, बहुत ही अच्छे बनते हैं। मैंने इसे सेक लिया है। देखिए कोई बोलेगा कि ये आटे का है, बिल्कुल भी नहीं, ना टेस्ट में ना कलर में, किसी भी तरह का नहीं। और ये मैंने आटे से ही बनाया है, आप लोगों ने देखा है मैं सारी रोटियां गेहूं के आटे से ही बनाती हूँ, सारी बहुत ही अच्छी बनती है। ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आज की रेसिपी कैसी लगी, जो कि मुझे मेरी पर्सनल फेवरेट है। जब भी मुझे कुछ इस तरह का अच्छा खाने का मन करता है और हेल्दी भी हो तो इस तरह से मैं ज़रूर बनाती हूँ। आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, जब भी मन हो लंच में, डिनर में, जैसे <laughs> मन हो तब बनाएं और खाएं। और मुझे कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी आज की रेसिपी। और आप लोग बताते नहीं हैं कि आप लोग कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं, बताते हैं बहुत ही अच्छा लगता है। प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye, take care.